नमस्कार, टीवी हंड्रेड में आपका स्वागत है और मैं वीरेंद्र गुप्ता। जैसा कि आप जानते हैं कि जैसे जैसे उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव अपनी तिथि के नज़दीक आ रहा है, वैसे वैसे तमाम राजनीतिक दलों में भी सक्रियता देखने को मिल रही है। कंबल वितरण से लेकर तमाम सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने वाली इस वक्त जनपद मिर्जापुर के मझवां विधानसभा क्षेत्र की नेत्री समाजवादी पार्टी की महिमा मिश्रा जी हमारे साथ। लोग बड़ी आशा भरी निगाहों से देख रहे हैं कि आप समाजवादी पार्टी की तरफ से आपका टिकट क्लियर हो जाए तो मझवां विधानसभा में आपके समर्थकों का मानना है कि सीट निकल जाएगी। किन मुद्दों पे चुनाव लड़ेंगी, कैसे आप जीतेंगे?
पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी जिस तरीके से हमने कार्य को किया है और लोगों का काफ़ी आकर्षण है, अगर हमारी पार्टी समाजवादी पार्टी की तरफ से मुझे टिकट दिया जाता है तो लोगों का काफ़ी उत्साह है कि आप लोगों के बीच आइए और आप आपका पूरा समर्थन है और आप सीट को निकाल लेंगी। और समाजवादी पार्टी में काफ़ी लोगों का और महिलाओं का भी काफ़ी सम्मान होते आया है, जहाँ तक कि आपको देखने को मिला होगा। उसके बेस पे मुझे लगता है कि अगर महिलाओं को सम्मान मिलता है, अगर मुझे टिकट दिया जाता है तो यहाँ से जीत तय है।
आपने समाजवादी पार्टी को ही क्यों चुना? आपको लगता है कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी सरकार बनाने जा रही है?
हाँ, मुझे पूरा वो है कि श्योर हूँ मैं कि समाजवादी पार्टी सरकार बना लेगी, क्योंकि महिलाओं का सम्मान इसमें बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अन्य पार्टियों में इतना कुछ नहीं देखने को मिला है महिलाओं के प्रति। और मुझे लगता है कि आने वाले समय में समाजवादी पार्टी का ही सरकार रहेगा और इसके लिए पूरी जनता देख ही रहे हैं कि काफ़ी उत्साह में है और जनता भी चाहती है कि अब परिवर्तन हो, लोग त्रस्त हो चुके हैं।
आप, आपकी मुलाकात क्या अखिलेश जी से हुई है क्या?
हाँ, मेरी मुलाकात अखिलेश जी से हुई है, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से। हम्म। और उनका भी यही कहना है कि देखिए परिवर्तन रथ यात्रा चल रही है जिस तरीके से, और लोगों का काफ़ी योगदान भी मिल रहा है, सहयोग भी मिल रहा है और उन लोगों के उत्साह को ये देखकर लग रहा है कि परिवर्तन होना तय है।
बीजेपी के लोग कहते हैं कि वो तमाम लोगों को स्वास्थ्य मुहैया करा रहे हैं, पाँच लाख का बीमा देके, फिर मुफ्त में अनाज दे रहे हैं, आवास दे रहे हैं, प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री आवास दे रहे हैं, तो आपको लोग क्यों चयन करेंगे, आपको क्यों लोग वोट देंगे?
ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए, कहने एक तो कहावत होता है ना कि बजाने के ढोल कुछ और होते हैं और दिखाने के ढोल कुछ और होते हैं, तो उन लोगों का बस यही है और ऐसा कुछ भी नहीं है। लोगों के पास अब जब आप जाएंगे तब तो उस चीज़ को आप जानेंगे। हम लोग निकल रहे हैं, लोगों के बीच पहुंच रहे हैं, लोगों की बातों को सुन रहे हैं, तो उससे ऐसा कुछ भी नहीं लगता है।
मझवां विधानसभा क्षेत्र के तमाम दर्शक हमारे देख रहे होंगे, आपको सुन रहे होंगे, आपने मझवां विधानसभा ही चयन करने के पीछे कुछ लॉजिक समझा है या वहाँ आपने क्या कुछ ज़्यादा मेहनत किया है?
हाँ, मझवां विधानसभा में हमने ज़्यादा मेहनत किया है और लोगों का आकर्षण भी है और जन जन के लोग, जन जन लोगों के बीच में ये है कि महिमा मिश्रा जी आ रही हैं, काफ़ी सम्मान भी मिलता है और लोगों का कहना भी है कि अगर आपको टिकट मिल जाता है तो आपकी जीत श्योर है, इस वजह से काफ़ी आकर्षण है वहाँ पे।
आपको लगता है कि आप युवा महिला हैं, इस वजह से लोग आपकी तरफ ज़्यादा वोटर आकर्षित होंगे या आप आपके वादों में कुछ दम भी लगता है?
नहीं देखिए, युवा महिला होने के साथ-साथ बातों में दम होना चाहिए और कार्य करने की क्षमता होनी चाहिए। अगर आपके पास कार्य करने की क्षमता नहीं है तो आपकी बातों में दम नहीं है तो कोई मतलब नहीं है। आपको युवा महिला तो बहुत आएँगी जाएँगी, लेकिन अगर आपकी बातों में दम नहीं है, कार्य करने की क्षमता नहीं है तो कोई मतलब नहीं है। इस वजह से लोग काफ़ी लाइक करते हैं कि आप लोगों के बीच बनी रहती हैं।
महिमा मिश्रा जी, आज क्या कार्यक्रम था? आज भी, आज शायद कंबल वितरण के ही कार्यक्रम में आप निकली हैं, आज क्या प्रोग्राम है यहाँ?
आज हमारा पार्टी कार्यालय पे ये प्रोग्राम है कि जो गरीब असहाय, आज ही नहीं अगले हम लोग दो चार दिन पहले से ही असहाय, गरीब, विकलांग और हर साल ऐसा कार्यक्रम होता रहा है हम लोगों की तरफ से। और गरीबों में कंबल वितरण करना, हम लोग को देखिए सेवा करना बहुत अच्छा लगता है, तो किसी न किसी माध्यम से ये होता है कि हम लोग सेवा करते रहें और इसका काफ़ी अच्छा श्रेय भी मिलता है, आशीर्वाद मिलता है लोगों से। हाँ।
एक एक अंतिम सवाल जानना चाहते हैं कि आपको यदि समाजवादी पार्टी टिकट देती है तो आप किससे लड़ेंगी मझवा में, कौन सी पार्टी आपसे लड़ पाएगी वहाँ?
देखिए, ये कहना तो बहुत वो है, लेकिन इस समय देखिए दो ही लोग का चुनाव है और तो अन्य पार्टियाँ कोई मतलब नहीं रखती हैं इस समय। इस समय बीजेपी और सपा, समाजवादी पार्टी ही ऐसी है कि दोनों एक पर चुनाव लड़ सकती हैं। और मुझे लगता है कि समाजवादी पार्टी बीच पड़ेगी, क्योंकि बीजेपी का अब कोई ऐसा वो नहीं रह गया है। जहाँ जहाँ तक हम लोग जा रहे हैं, लोगों से ये सुनने को मिल रहा है कि नहीं आप आएंगी तो सीट निकल जाएगी। लोगों का आकर्षण खत्म हो गया बीजेपी की तरफ से, क्योंकि एक छलावा था, जिस तरीके से लोग छल रहे थे, अब लोग जागरूक हो रहे हैं, पहले जैसा कुछ नहीं रह गया है।
आपको लगता नहीं कि भारतीय जनता पार्टी या उत्तर प्रदेश की सरकार लोकहित में काम कर रही है? अभी जो लोकार्पण हुआ है राष्ट्रीय राजमार्ग का या जो मेडिकल कॉलेज बना है, ये कुछ असर डालेगा वोटरों पे कि ये भी नहीं डालेगा?
देखिए, जो कार्य बीजेपी कर रही है वो सब हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी की ही then है, उसी को भी पूरा करिए। ऐसा नया कुछ तो टारगेट ही नहीं है उनका, नया कुछ तो किए नहीं है जिससे कि लोग उनसे वो हों, प्रभावित हों, ऐसा कुछ भी नहीं किए हैं। अभी तो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का जो कार्य है उसी को लोग पूरा कर रहे हैं। समाजवादी पार्टी का जो कार्य है अभी वही नहीं पूरा कर पाए हैं तो आगे क्या करेंगे।
समाजवादी पार्टी अपना दल गठबंधन कर चुकी है, उसका भी फायदा आपको मिलेगा कुछ?
बिल्कुल मिलेगा। देखिए, समाजवादी पार्टी हर तरह से बीच पड़ रही है और बीजेपी जो सरकार है वो डर चुकी है, इसलिए वो सोच रहे हैं कि इस तरीके से हम लोग क्या करें कि हम लोग जीत हासिल करें, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, परिवर्तन होना तय है।
तो आपने देखा कि महिमा मिश्रा जी हमारे साथ थी, जो मझवा विधानसभा से समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार बनने की प्रयास में अभी दौड़ में शामिल है। देखना दिलचस्प होगा कि पार्टी महिमा मिश्रा का चयन करती है या किसी और का चयन करती है। मिर्जापुर से टीवी हंड्रेड के लिए वीरेंद्र गुप्ता की रिपोर्ट।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।